सी ए ए, एन आर सी और एन पी आर के खिलाफ Bihar में Kanhaiya Kumar जन-गण-मन यात्रा निकाल रहे हैं। कटिहार में संविधान बचाओ यात्रा के दौरान पूर्व सांसद कांग्रेस नेता तारिक अनवर भी जनसभा में शामिल होने जा रहे हैं। सुपौल में कन्हैया के काफिले पर हुए हमले पर कांग्रेस नेता तारिक अनवर ने अफसोस जताते हुए कहा कि छात्र नेता पर हुआ हमला लोकतंत्र के विपरीत है। उन्होंने कहा कि हर व्यक्ति को संविधान में आवाज उठाने का अधिकार है।
किसी की पूछ लागू नहीं हो सकती। कांग्रेस नेशनल पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है। हाँ, ये ज़रूर है कि आ, कोई भी अगर इस आ, जो आज देश के अंदर जो एक ज्वलंत मुद्दा है वो है नागरिकता संशोधन बिल और एन आर सी, उसके विरोध में पूरे हिंदुस्तान में लोग अलग अलग ढंग से आंदोलन चला रहे हैं और ख़ास तौर पर इसमें छात्र और नौजवान आगे हैं। हम उनका साथ दे रहे हैं और हमारा ये जो हमारा भी मानना है कि ये गलत ढंग से लोगों को देश को विभाजन करने की एक कोशिश है। ऐसा पहले कहा कि जहाँ तक लोग शरणार्थियों को शरण देने की बात है, हम उसके ख़िलाफ़ नहीं हैं। कोई भी राजनीतिक दल उसके ख़िलाफ़ नहीं हो सकता है, क्योंकि हमारी परंपरा है, हमारी संस्कृति है, हमारा संस्कार है कि हमने हमेशा लोगों को, जो लोग मुसीबत में रहे हैं हमारे पड़ोसी देश में, तो वो जब भी आए हैं तो उनको हमने शरण दिया है, पहले भी दिया है, कोई पहली बार दे रहे हैं ऐसी बात नहीं। लेकिन जो हमारे संवैधानिक व्यवस्था है उसको हमें ध्यान में रखना होगा, जो हमारी परंपरा है, जो हमारी संस्कृति है, उसकी उसको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो उसके अनुसार यह है कि किस आप शरण ज़रूर दीजिए, कोई भी हमारे शरणार्थी आए तो उनको शरण ज़रूर दीजिए, लेकिन उनका धर्म, जाति, बरादरी, शक्ल, सूरत ये आधार नहीं होना चाहिए। गांधी जी का यही कहना था कि भारत और हमारा और आप लगभग भारत की जो संस्कृति है उसका ये मानना है कि सारा विश्व हमारा परिवार है। तो हम तो ये कहेंगे कि तीन ही देश तक क्यों उसको सीमित रखा गया है, जितने भी पड़ोसी देश हैं उनको भी उसमें शामिल करना चाहिए।
एन पी आर, एन आर सी और सी ए ए के विरोध में जनसंघर्ष मोर्चे पर निकले Kanhaiya Kumar मधेपुरा पहुंचे। इस यात्रा के दौरान मधेपुरा में लोगों का भारी हुजूम उमड़ पड़ा। यहां भारी सुरक्षा के बीच सिंहेश्वर थाना क्षेत्र के झिटकिया गांव में विशाल जनसभा आयोजित की गई। इस दौरान Kanhaiya Kumar ने प्रदेश सरकार पर जमकर हमला बोला।
हम तमाम लोग संकल्पबद्ध हैं, किसी भी सूरत में संविधान पे हमला बर्दाश्त नहीं करेंगे, अपनी आजादी पे हम कि इस लड़ाई में आप हमारा साथ दीजिए और मैं उम्मीद करता हूं कि आपका आशीर्वाद और साथ हम लोगों को मिलेगा। बोलिए, मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
सरकार को चुनौती देना चाहते हैं। देश का तड़ीपार गृह मंत्री बोला है कि हम एक इंच पीछे नहीं हटेंगे, एक इंच तो क्या पूरी जमीन छोड़ करके उसको जाना पड़ेगा और वहीं जाना पड़ेगा जहां उनका दोस्त मेहुल चौकसी भाग करके गया है। अंग्रेज गाय का मांस मंदिरों में फिकवाते थे और सुअर का मांस मस्जिदों में फिकवा कर इस देश में हिंदू और मुसलमान करवाते थे। ये देश एक बार धर्म के आधार पर बटा है, क्या आप इस देश को दोबारा बंटने देंगे? जब इस देश को हम दोबारा नहीं बंटने देंगे तो धर्म के नाम पे जो धंधा करने वाले लोग हैं उनकी दुकानदारी बंद। पांच साल में एक बार हेलीकॉप्टर से उतर करके गली गली घूम करके लोगों के सामने ऐसे सर झुकाते हैं जैसे वो उनके दामाद हों। इसका B S N L, M T N L, Bharat petroleum, भारतीय रेलवे, ये सब खतरे में चला गया है।
इस वक्त हम झिटकिया में हैं, जहां पर Kanhaiya Kumar अभी केंद्र सरकार पर तमाम हमलाएं बोले हैं और यहां जो महिलाएं हैं अभी जो सभा में आई हुई थी वो बता रही है जो सरकार जो एन आर सी या सी ए ए जो लागू करने के लिए जा रही है, इसको हम लागू होने नहीं देंगे। हम इनसे जानते हैं माताजी से जो कि क्या अभी जो कन्हैया जो भाषण दिए हैं, क्या आपको लग रहा है?
हम लोग को एन आर सी का विरोध है। जो संविधान चल रहा है उस संविधान को तोड़ने का जो जो कोशिश किया जा रहा है उस पर हम लोग विरोध है। हम लोग हम लोग भारत में आजाद से जिए हैं और आजादी चाहते हैं। हम लोग सरकार से ये अपील करते हैं, हम लोग को ये आजादी चाहिए। हम लोग इस संविधान को जो तोड़ने का कोशिश किया जा रहा है, ये संविधान हमको नहीं चाहिए। हम लोग हिंदू मुस्लिम एक है और ये देश ये देश में भाईचारा के नाते से हम लोग जिए हैं, आज तक जीने का कोशिश करेंगे। चाहे जितना भी लोग गुजरे शहीद होकर गुजरेंगे, हमको अपने हक की आजादी चाहिए। हमको अपने हक की आजादी चाहिए। मेरे ना मासूम छोटे बच्चे की आजादी चाहिए। इस सरकार का सत्ता नहीं चाहिए, नहीं चाहिए।
तानाशाही नहीं चलेगी, मेरे साथ कुछ तानाशाही नहीं चलेगी, कुछ और महिलाएं तानाशाही नहीं चलेगी, मेरे साथ कुछ और महिलाएं हैं जो बता रही है जो बता रही है जो कि हम हम एन आर सी को लागू नहीं होने देंगे। क्या कहेंगे आप?
एन आर सी को लागू नहीं होने देंगे। उस मोदी को अगर जरूरत है तो हम लोग को लाशों से गुजरना पड़ेगा, खून बहाना पड़ेगा, फिर भी हम लोग नहीं हटेंगे।
बिल्कुल साफ तौर पर इनका कहना है, इनका विरोध जो है जो कि लाश बिछ जाएगी फिर भी हम मोदी के इस कानून को लागू नहीं होने देंगे। मोदी मोदी।